हाँ तो मेरे यारो, तो Wind Breaker Episode 9 की शुरुआत में हम देखते हैं कि चोजी और उमेमिया की लड़ाई शुरू हो चुकी होती है और चोजी लगातार उमेमिया पे अटैक कर रहा होता है। इस पर उमेमिया उसे एक ज़ोरदार किक करके दूर फेंक देता है और सारे सिस्तोरिन के लोग ये सब देख रहे होते हैं। इसमें तभी चोजी उठ के फिर से हमला करता है और स्लाइड करके ओमेमिया के पीछे जाके उसे एक ज़ोरदार किक करता है। इस पर उसके किक का तो ओमेमिया पे कोई असर ही नहीं पड़ता, जिसपे ओमेमिया उसकी तरफ एक ज़ोरदार पंच मारता है, लेकिन चोजी इसे डॉच कर लेता है और उसका पंच ज़मीन पे लगता है। इस पर अब चोजी अपने हाथों को देख के कहता है, हे ये कितना अजीब है, मुझे लगा तुम्हें बहुत ज़ोर से लगी होगी। इस पर ओमेमिया कहता है, तुम्हारे पंचेस बहुत कमज़ोर है। इस पर चोजी कहता है, क्या? और ओमेमिया कहता है, क्या तुम्हें पता है ऐसा क्यों है? क्योंकि इन सब के पीछे कुछ भी नहीं है। इस पर चोजी कहता है, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है और मुझे नहीं पता वो सच में कमज़ोर है कि नहीं, लेकिन मैं तुम्हें तब तक मारता रहूँगा जब तक तुम मुझसे माफ़ी की भीख ना मांग लेते। और फिर अटैक करता है। इस पर ओमेमिया और उसे अपने पैरों से हिट करके एक ज़ोरदार पंच मारता है, जिस पे ओमेमिया पे तो इन सब का कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा होता। और इस पर ओमेमिया कहता है, मैंने कहा ना, और एक पंच करता है और कहता है, इस सबसे कुछ नहीं होने वाला, और चोजी को ज़मीन पे दे मारता है। इस पर चोजी उठ के कहता है, ओ बहुत दर्द हुआ और मैं मेरी आज़ादी लेके रहूँगा, और गुस्से में कहता है, मेरे रास्ते में मत आओ, और हमला करता है। इस समय में कहता है, आज़ादी से तुम्हारा क्या मतलब है? हाँ, जिस पे चोजी किक करके कहता है, इसका मतलब है मज़ा। और ओमेमिया कहता है, फिर मज़ा तुम्हारे लिए क्या है? हाँ, इस पर चोजी कहता है, ताकतवर लोगों से लड़ना, जैसे कि मैं अभी हूँ, और उसे ज़ोरदार पंच करता है ओमेमिया के फेस पे। इस पर ओमेमिया कहता है, मुझे नहीं लगता तुम मेरे साथ अभी मज़े कर रहे हो, तुम्हें खुद के बारे में कुछ भी नहीं पता है, इसलिए तुम ना खुश हो, सच में मुझे तुम पे तरस आ रहा है। इस पर यह सुन के चोजी और गुस्सा हो जाता है और हमला करने लगता है। इस पर ओमेमिया उसे डॉच कर रहा होता है और कहता है, मुझे तरस आ रहा है कि तुम्हारी टीम के पास तुम्हारे जैसा लीडर है, चाहे कोई भी कारण हो, लेकिन तुम टॉप पे हो और तुम्हें लोगों को देख के ऐसे मुंह नहीं बनाना चाहिए। और एक ज़ोरदार पंच करता है। इस पर नीरे कह रहा होता है, मैं सच में खुश हूँ कि मैं फ्यूरिन में आया हूँ और मैं खुश हूँ कि वो हमारा लीडर है। इस पर चोजी कह रहा होता है, मुंह बनाने से तुम्हारा मतलब क्या है, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, और चिल्ला रहा होता है और कहता है, बस बहुत हुआ, और कहता है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है उमे चैन, और मुझे कुछ नहीं चाहिए। और मन में सोच रहा होता है और ख़ुद से कह रहा होता है, जब सब सूख जाता है, सब जगह अंधेरा हो जाता है, ये बहुत बेकार लगता है, मेरा दिल एक डेजर्ट बन चुका है, आखिर मेरे पास किस चीज़ की कमी है, आखिर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन कुछ भी हो, मैं कुछ भी करूँ या नहीं, मुझे कुछ मिले या नहीं, इससे कुछ भी नहीं बदलेगा, तो इसलिए मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। और प्रेजेंट में चिल्ला रहा होता है। और इस पर तोगामी कहता है, चोजी चोजी, और इस पर चोजी अब एक किक करता है और ओमेमिया नीचे गिर जाता है और Choji back to back punch कर रहा होता है। अब सिस्तोरिन के लोग ये सब देख के कह रहे होते, हे क्या वो बंदा ठीक है, वो उठ के दोबारा हमला क्यों नहीं कर रहा है। इस पर तोगामी कहता है, ओमेमिया, और जिस पर साकुरा खड़ा होकर कह रहा है, हे तुमने कहा था तुम्हारे जीतने के चांसेस हंड्रेड परसेंट है, फिर ये सब क्या है? हाँ, इसमें नीचे कह रहा है, ऐसा ही रहा है तो वो मर जाएगा यार। इस पर ये कह रहा है, ओए चुपचाप बस बैठ के देखो। इस पर चोजी मारते मारते रुक जाता है और मैं कह रहा है, तोमियामा, माफ़ करना, मैं तुम्हें कोने में नहीं डालना चाहता था, मुझे नहीं पता था कि तुम इतने उदास हो। इस पर चोजी कहता है चुप हो जाओ और फिर से पंच कर रहा होता है। इस समय मैं कह रहा होता है अगर तुमने उदासी में सब कुछ खो दिया तो चीज़ें तुम्हारे लिए ऐसे ही रहेंगी यार, हमेशा के लिए। इस पर चोजी कहता है चुप हो जाओ और फिर उसके गर्दन पे ज़ोरदार बाइट करता है। इस पर मैं कहता है ठीक है यार, तुम्हारे जवाब तुम्हारे अंदर ही है, अब शांत हो जाओ। इस पर चोजी कहता है मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और फिर से पंच करता है। और अभी मैं कहता है क्या तुम्हें याद है जब बोफिरन और सिस्तोरिन की लड़ाई हुई थी, उस समय सब कुछ एक गलतफहमी की वजह से हुआ था। इस समय पास का सीन दिखाया जाता है। इसमें चोजी को यहाँ पे लड़ने में सच में बहुत मज़ा आया होता है और जिस पे उमे चैन अब प्रेजेंट में कह रहा होता है तुम्हारे उस टाइम के पंचेस में बहुत ताकत थी, लेकिन अब उनमें कोई ताकत नहीं है। पहले तुम चमक रहे थे लेकिन अब वो सब जा चुका है, तो तुम याद करो उस समय तुम्हारे पास ऐसा क्या था। जिसपे चोजी को फिर से ये सब कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता और इसमें उमे मियाँ अपने हाथ आगे बढ़ाता है। इस पर चोजी डर जाता है और सोचता है कि उमे मियाँ उस पर हमला करने वाला है, लेकिन उमे मियाँ उसे अपने दोनों हाथों से पकड़ लेता है। इस पर चोजी कहता है ये तो बहुत गर्म है और उमे मियाँ कहता है याद रखना अब चोजी जो तुमने उस दिन देखा था उस चीज़ की तुम्हें यानी एक लीडर को ज़रूरत है। और इसमें तोगामी कह रहा होता है शुक्रिया यार उमे मियाँ। और इस पर उमे मियाँ अपने सर से एक ज़ोरदार हमला करता है और कहता है मेरी बात को याद रखना। इस वक्त चोजी वहाँ पे नीचे गिर जाता है और सोच रहा होता है तुम सबको क्या हो गया है, तुम सब इतने खुश क्यों लग रहे हो। जिस पे अब ये याद करता है कि पहले इसके टीम के मेंबर्स कितने खुश थे जब ये उनका लीडर नहीं था और सब लोग साथ में मज़ा करते थे, लेकिन धीरे धीरे वो सब के सब गायब हो गए। इस पे वो देखता है कि नीचे एक कांच का टुकड़ा पड़ा हुआ होता है और जैसे ही वो उसे उठाता है वो टुकड़ा हवा में उड़ जाता है और बहुत दूर तोगामी इन सारे कांच के पीसेस को जोड़ रहा होता है। और तब चोजी आगे बढ़ता है तोगामी की तरफ, लेकिन वो नीचे गिर जाता है और खुद से कह रहा होता है लगता है ये सब एक सपना है। फिर अब प्रेजेंट में चोजी को होश आता है और तोगामी उसके पास बैठा होता है और चोजी कहता है तुमने ऐसा मुंह क्यों बना रखा है? हाँ ओ अच्छा मैं हार गया उमे मियाँ से अभी क्यों? और तोगामी तुम्हें पता है मैंने अभी एक सपना देखा जो कि बहुत पुराना था, उसमें सब लोग हंस रहे थे और तभी मुझे एक चीज़ समझ आई, जब मेरे पास वाले लोग हंसते थे और मज़े करते थे तब मैं भी खुश रहता था। तो तुम्हें समझ आ रहा है ना, तो हंसो यार। और तोगामी कहता है मुझे माफ़ कर दो यार, मैंने तुम्हें अकेले छोड़ दिया। जब मैंने देखा कि तुम बदल चुके हो, कैसे तुम लोगों से बुरा बर्ताव कर रहे हो, तो उस समय मुझे पता था कि तुम किसी परेशानी में हो, फिर भी मैंने तुम्हें अकेला छोड़ दिया। उस समय मुझे तुम्हारा सामना करना चाहिए था, लेकिन मैं मेरे सपनों को सबके लिए चूर चूर नहीं करना चाहता था। इस पर चोजी कहता है कैसा सपना? और तोगामी कहता है मैं बस चाहता था कि सब तुम्हें प्यार करे, लेकिन साकुरा से लड़ते वक्त मुझे समझ आया चाहे कितना भी ताकतवर दुश्मन हो उसके सामने खड़े होना होता है, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। शायद मैं उस वक्त ऐसा करता तो शायद चीज़ें कुछ और होती। और अब प्रेजेंट में ये रोने लग जाता है और कहता है मुझे प्लीज़ माफ़ कर दो, सारी गलती मेरी है। इसमें चोजी कहता है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, मैं खुशी की खोज में था और जब मैं आगे बढ़ा और मुझे ट्रेजर मिला तो वो खाली था। मैंने मेरी असली खुशी को भी खो दिया, इसमें मैं पूरा अंदर से खाली हो गया और मैंने इन सब का ब्लेम तुम सब पे डाल दिया। मुझे ऐसा लगता था कि अगर सब ताकतवर होंगे तो मुझे आज़ादी मिलेगी, लेकिन ये मेरी गलती थी और अगर तुम नहीं होते तो शायद ये टीम अभी नहीं होती।
और तुमने ही अभी तक इस टीम को बचा रखा है। और उसे शुक्रिया कहता है और खुद भी रोने लग जाता है। और अब चोजी उठ के खड़ा होता है और कहता है, चलो अब मैं सारी चीज़ें ख़त्म कर देता हूँ यार, मैं इतना तो कर ही सकता हूँ। और उमेमिया के पास जाके अपनी जैकेट उतार के उसे दे देता है और जिसको देख के सब लोग चौंक जाते हैं और चोजी कह रहा होता है कि अब मैं तुमसे हार चुका हूँ, तो सिस्तोरिन अब तुम्हारा हुआ और अब प्लीज़ सबका ख्याल रखना। इस वक्त तोगामी भी अपनी जैकेट उतार रहा होता है। तभी ये सब देख के उमेमिया कहता है, अरे भाई मुझे नहीं चाहिए, इन सबके पीछे तो तुम ही थे ना, तुम्हारी वजह से दोनों टीमों के बीच लड़ाई हुई और मुझे तो ये लड़ाई कभी करनी भी नहीं थी, मुझे तो अपने खुद की टीम नहीं संभाली जाती यार, तो मैं दूसरों की टीम कैसे संभालूंगा, मुझे ये सब नहीं चाहिए। लेकिन हाँ, हम एक चीज़ कर सकते, आज से हम सब दोस्त बन सकते और इस लड़ाई को हम एक गेट टुगेदर का नाम दे सकते। तो दोस्तों तुम सबको मज़ा आया ना? इस पर ये सुन के चोजी हंस रहा होता है और कहता है, तुम सच में काफ़ी इंटरेस्टिंग बंदे हो मैं चैन। और अभी मैं कहता है, चलो यार लड़ाई ख़त्म हो चुकी है, अब सब अपने घर जाओ। और जिस पे एपिसोड भी यहीं पे एंड हो जाता है मेरे यारों। तो होप यार तुम्हें एपिसोड अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वाले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए टेक केयर और बाय बाय।